अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सऊदी अरब की अहम और तरीन खबरों के बारे में। दोस्तों दूसरी अपडेट सऊदी मिनिस्ट्री की तरफ से शेयर करते हुए उन तमाम लोगों के लिए खुशखबरी सुनाई गई है जो लोग इस समय सऊदी अरब में मौजूद हैं और उन लोगों ने कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज कंप्लीट लगवा ली है और वो लोग अब जो है सऊदी अरब से इंडिया छुट्टी पर जाना चाहते हैं। तो दोस्तों क्या वो लोग जो है सऊदी अरब के लिए जब इंडिया से वापस आएंगे तो उन्हें सऊदी अरब में क्वारंटीन होना होगा या नहीं? क्योंकि दोस्तों अब जो लोग सऊदी अरब से इंडिया छुट्टी पर जाएंगे उन लोगों का दोस्तों tawakkalana में जो स्टेटस है वो कितने महीने तक इम्यून रहेगा, क्योंकि दोस्तों उन लोगों ने बूस्टर डोज तो लगवाई ही नहीं है। तो क्या दोस्तों उन लोगों का tawakkalana में जो स्टेटस है वो इम्यून रहेगा या नहीं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वहीं तीसरी अपडेट भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल फ्लाइटों के हवाले से अपडेट है। और चौथी अपडेट भारत से नए वीजे पर सऊदी अरब आने वाले यात्रियों के पास कौन-कौन से पेपर होने चाहिए सऊदी अरब आने के लिए, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। वहीं पांचवी अपडेट I A T A की तरफ से अपडेट जारी करते हुए जिसमें कहा गया है कि इंटरनेशनल यात्रियों के लिए अब सभी पाबंदियों को खत्म किया जाएगा। वहीं छठवीं अपडेट जिन लोगों ने भारत में कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज कंप्लीट लगवा ली है उन लोगों को अब विदेश ट्रेवल करने पर Corona Test कराने की जरूरत नहीं होगी। तो दोस्तों अगर आप भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल करना चाहते हैं या फिर सऊदी अरब के इन सभी खबरों से रूबरू रहना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। और अगर आप Channel पर नए हैं तो प्लीज़ Channel को सब्सक्राइब करके Bell icon को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सऊदी अरब में कोरोना केसेस के हवाले से कि सऊदी अरब में आज कोरोना के कितने न्यू केस रिकॉर्ड किए गए हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, सऊदी अरब में आज कोरोना के न्यू केस रिकॉर्ड किए गए हैं चार हज़ार सात सौ अड़तीस और रिकवरी हुई है चार हज़ार नौ सौ तिहत्तर की, जिसमें से वफात हुई है दो की। सऊदी अरब में क्रिटिकल यानी कि जो नाजुक केस है वो आठ सौ पच्चीस रिकॉर्ड किए गए हैं गुज़िश्ता चौबीस घंटों में। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब में रिकवरी अभी बहुत अच्छी हो रही है, लेकिन दोस्तों जो क्रिटिकल यानी कि जो नाजुक केस है उनमें बढ़ोतरी रिकॉर्ड की जा रही है। तो बात कर लेते हैं सऊदी अरब के हवाले से जो पहली अपडेट है। इस अपडेट को Saudi passport and immigration department की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि जो लोग भारत से नए वीजे पर सऊदी अरब के लिए पहली बार ट्रेवल करना चाहते हैं उन लोगों को ये सभी नियम और शर्तें मानना होगा। जैसे कि आपके जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप नए वीजे पर भारत से सऊदी अरब के लिए पहली बार ट्रेवल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके पास सऊदी अरब का एक वैलिड वीज़ा होना चाहिए। नंबर दो, आपके पास सऊदी अरब आने के लिए एक टिकट होना चाहिए। नंबर तीन, अगर आपने भारत में वैक्सीन लगवाया है तो आपके पास वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। नंबर चार, आपके पास सऊदी अरब में पाँच दिनों के लिए होटल क्वारंटीन पैकेज होना चाहिए। नंबर पाँच, आपको ट्रेवल करने से पहले आपके पास बहत्तर घंटे के अंदर का किया गया एक निगेटिव पीसीआर टेस्ट आपके पास होना चाहिए, तब जाकर आप सऊदी अरब के लिए बहुत ही आसानी से ट्रेवल कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूं जिन लोगों ने कमेंट में सवाल किए थे उनका जवाब मिल गया होगा। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं सऊदी अरब के हवाले से जो दूसरी अपडेट है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। इस अपडेट को सऊदी मिनिस्ट्री की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि जिन लोगों ने सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीन का दोनों डोज कंप्लीट लगवा लिया है और वो लोग अब जो है सऊदी अरब से इंडिया छुट्टी में जा रहे हैं, तो क्या दोस्तों वो लोग जो है सऊदी अरब के लिए जब वापस आएंगे तो उन लोगों का tawakkalna में Stutas immune रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि दोस्तों उन लोगों ने बूस्टर डोज नहीं लगवाई है। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं, सऊदी मिनिस्ट्री की तरफ से इस अपडेट को शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि अगर जैसे कि आप ये जनवरी चल रहा है, इस जनवरी में कोरोना वैक्सीन का जो है दोनों डोज कंप्लीट लगवा लिए हैं और अब आप लोग जो है इंडिया छुट्टी पर जा रहे हैं, तो दोस्तों आप लोगों का जो है इंडिया में आठ महीने तक जो है tawakkalna में Stutas immune रहेगा, यानी कि आप लोगों का अगस्त तक जो है tawakkalna में Stutas immune रहेगा। आप लोग तीन महीने, छः महीने, सात महीने की छुट्टी बहुत ही आराम से जा सकते हैं। और जब आप तीन महीने या छः महीने के बाद सऊदी अरब के लिए वापस आएंगे तो आपको जो है सऊदी अरब में पहुंचने पर क्वारंटीन में भी नहीं रहना होगा, चाहे आप बूस्टर डोज लगवाए हों या ना फिर न लगवाए हों। दोस्तों तो बात कर लेते हैं भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल फ़्लाइटों के हवाले से जो अपडेट है। जैसे कि दोस्तों हमने आप लोगों को पिछले वीडियो में भी ये जानकारी दी थी कि भारत से सऊदी अरब के लिए Air India, Air India Express, IndiGo airlines, Emirates airlines और सऊदी एयरलाइंस ने अपना टिकट बुकिंग ओपन कर दिया है। जो लोग भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल करना चाहते हैं वो लोग इन सभी एयरलाइंस की वेबसाइट पर जाकर बहुत ही आसानी से टिकट बुक कर सकते हैं, या फिर आप ट्रेवल एजेंट के थ्रू टिकट बुक करके भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल कर सकते हैं। अभी इकतीस जनवरी तक फ्लाइटें अवेलेबल हैं। तो अब बात कर लेते हैं पांचवी अपडेट के हवाले से, जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, जिन लोगों ने भारत में कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज कंप्लीट लगवा ली है, अगर वो लोग ग्यारह फरवरी के सुबह चार बजे से भारत से यूके के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल करना चाहते हैं दोस्तों उन लोगों के लिए अच्छी खुशखबरी है। यानी कि ग्यारह फरवरी की सुबह के चार बजे से अगर वो लोग भारत से यूके के लिए ट्रेवल करेंगे तो दोस्तों उन लोगों को अब Corona Test कराने की ज़रूरत नहीं होगी। यानी कि दोस्तों यूके गवर्नमेंट की तरफ से कोरोना टेस्टिंग के रिक्वायरमेंट को अब ख़त्म कर दिया गया है। केवल यात्रियों को यात्रा करने से पहले अड़तालीस घंटे से ज़्यादा यात्री लोकेटर फार्म को फिल करना होगा और उसे जमा करना होगा, जो कि दोस्तों यात्रियों के लिए एक अच्छी खुशखबरी है। अब उन्हें Corona Test कराने की ज़रूरत नहीं होगी।